कोर सेक्टर का आउटपुट फरवरी मंथ के अंदर 6.7% ग्रो किया है। एंड अगर हम बात करते हैं पिछले तीन महीने की, तो पिछले तीन महीने में ये सबसे ज़्यादा आपको नंबर देखने को मिलेगा। ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स जैसे आपका कोल, नेचुरल गैस, सीमेंट, ठीक है, इनके अंदर हमें अच्छी खासी इंक्रीज देखने को मिला। हालांकि जैसे फर्टिलाइजर प्रोडक्शन है उसमें एक छोटी सी कमी भी देखने को मिली है, पर ओवरऑल हम कह सकते हैं कि थोड़ी सी यहाँ पे आप पिछले तीन महीनों की अगर हम बात करें तो एक ग्रोथ ट्रैजेक्टरी यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। अब UPSC ना इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग क्वेश्चंस काफ़ी पूछता है, बट वो इसके साथ लिंक्ड स्टैटिक पोर्शन पे होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल UPSC ने 2012 के अंदर ये क्वेश्चन हमसे पूछा था कि अगर हम बात करते हैं एट कोर इंडस्ट्रीज की, तो overall IIP index of industrial production के अंतर्गत वो एक लगभग 40% के करीब करीब वेटेज उनकी होती है। अब आप जानते होंगे कि आठ हमारे जो कोर सेक्टर्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो UPSC ने यही पूछा कि इन आठों में से कौन से ऐसे सेक्टर्स आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे। तो मैं सबसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि कोशिश कीजिए इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करने की एंड बताइए मुझे कमेंट्स के अंदर कि आपके हिसाब से इसका आंसर क्या होगा। फिर डिस्कस तो हम इसको कर ही लेंगे, no doubt about it, but कोशिश अपने एंड पे जरूर कीजिएगा। साथ साथ अगर मैं बात करूं कुछ और फ्रंट लाइन्स की, तो यहाँ पर आपको नोटिस करने को मिलेगा कि एक दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर ना एक प्ली गई, उसमें बोला गया कि भैया जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल जी, वो तो जेल में हैं, तो इनको अब हटा देना चाहिए क्योंकि ऐसे सरकार कैसे चलेगी अगर वो जेल में रहेंगे। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला भैया ये हमारे काम नहीं है, ये जुडिशियल इंटरफेरेंस का काम नहीं है कि कौन सीएम होगा कौन नहीं होगा, ठीक है। तो डिफरेंट इसके अदर विंग्स ऑफ गवर्नमेंट है वो यहाँ पे इस इशू को देखेंगे। उसके अलावा आप जानते हो जो बेंगलोर का एक बहुत ही फेमस कैफे है रामेश्वरम कैफे, पिछले दिनों वहाँ पे हमें एक ब्लास्ट देखने को मिला था, तो उसकी जो एनआईए इन्वेस्टिगेशन कर रही थी तो वहाँ पर एक पर्सन को यहाँ पे अरेस्ट कर लिया गया है। दोस्तों डेट है आज की 29 मार्च 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster न्यूज discussion के अंदर। पहले टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is hepatitis B. देखो दिल्ली में ना एक हॉस्पिटल है सर गंगाराम हॉस्पिटल, बहुत ही फेमस हॉस्पिटल है न्यू दिल्ली के अंदर, राइट। इन्होंने एक बात करी कि अगर हम बात करते हैं हेपेटाइटिस बी की तो लोगों को ना इसके बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं है। इसका कारण देखो मल्टीपल हो सकते हैं, पर एक कारण ये भी हो सकता है कि लोग Prelim Booster रेगुलरली फॉलो नहीं करते। अगर करते होंगे तो उनको हेपेटाइटिस बी क्या हर तरह के हेपेटाइटिस की जानकारी होगी, जो कि आज हम देंगे भी, ठीक है ना। तो हेपेटाइटिस की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर it relates to inflammation of the river liver. तो आप लोग सोच रहे होंगे सर ये क्या होता है इन्फ्लेमेशन। देखो जब हम बात करते हैं कोई भी इलनेस की, कोई इंजरी आपको हुई लेट से, तो बॉडी का क्या रिस्पॉन्स होता है उसी को हम इन्फ्लेमेशन बोलते हैं। हमारी बॉडी को हील करने के अंदर ये मदद करता है। पर कई बार ना ये जो इन्फ्लेशन है काफ़ी लंबे समय तक भी हो सकती है, कई बार शॉर्ट टर्म भी होती है, कई बार लंबे समय तक भी होती है। तब हमें पेन वगैरह देखने को मिलती है, ठीक है, स्वेलिंग वगैरह देखने को मिल जाती है, गर्मी वगैरह भी लगती है इस तरह के। तो अगर यही सारी चीज़ें लिवर के रिगार्डिंग होती है ना तो उसको हम बोलते हैं हेपेटाइटिस। अब हेपेटाइटिस कम समय के लिए भी हो सकता है जिसको हम अक्यूट बोलते हैं, लंबे टाइम के लिए हो सकता है जिसको हम क्रोनिक के नाम से जानते हैं। अब अलग-अलग तरह के हेपेटाइटिस हो सकते हैं और उनके कॉजेज भी अलग-अलग होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक तो होता है कि अलग-अलग वायरसेस से हो रहा है, hepatitis A B C D E, तो अलग-अलग प्रकार वायरल हेपेटाइटिस के हो जाएंगे। पर और भी कारण हो सकते हैं, जैसे मान लो कोई पर्सन मान लो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता है तो अल्कोहलिक हेपेटाइटिस उस पर्सन को हो सकता है। उसके अलावा अगर मान लो किसी पर्सन ने कुछ जहर वगैरह खा लिया, कुछ पॉइजन, कुछ केमिकल ऐसा ले लिया, उस वजह से उसको टॉक्सिक हेपेटाइटिस भी हो सकता है। कई बार ना पता ही नहीं लगता कि क्यों हो रहा है, उसको हम बोलते हैं ऑटोइम्यून हेपेटाइटिस। कई बार होता पता क्या है, आपका जो खुद का बॉडी का ही इम्यून सिस्टम है वही लिवर के ऊपर एक तरह से अटैक सा कर देता है, राइट। इसको बोलते हैं ऑटोइम्यून हेपेटाइटिस। अब क्योंकि देखो सर गंगाराम हॉस्पिटल ने बोला है कि हेपेटाइटिस के बारे में जानकारी नहीं है, तो थोड़ा वायरल हेपेटाइटिस के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, हालांकि इन ये जो ए बी सी डी ई है ना, इनमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, छोटे मोटे डिफरेंसेस हैं, तो थोड़े थोड़े हमें इनको पता होने चाहिए। हेपेटाइटिस ए की अगर मैं बात कर लूँ तो ज़्यादातर ये आपके युवाओं के अंदर देखने को मिल जाएगा। कई बार ना सिम्टम्स भी पता नहीं लगते, पर जो सिम्टम्स होते हैं जैसे फॉर एग्जांपल आपको थोड़ा उल्टी आना, ठीक है, नौशिया फील करना, थोड़ा सा फीवर आ जाना, जॉन्डिस हो गया, पेट में दर्द होना, वीकनेस होना, ये सारे हेपेटाइटिस ए के यहाँ पे सिम्टम्स रहते हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ हेपेटाइटिस बी की, तो ये कंटेजियस डिसीज है, फैल सकती है, ठीक है, कहीं ना कहीं आपके जो वाउंड्स होते हैं, ठीक है ना, उनके माध्यम से हो सकती है, बॉडी के ब्लड के इन्फेक्शियस ब्लड के साथ कॉन्टैक्ट करने की वजह से, सलाइवा के थ्रू हो गया, सेक्रीशंस के थ्रू हो गया, इससे आपका हेपेटाइटिस बी फैल सकता है। हेपेटाइटिस सी में लिवर में इन्फेक्शन हमें देखने को मिलती है, जो कि आपके किसी पर्सन के साथ H I V infected people के साथ कंटेक्ट में आने के साथ, उनके साथ सेक्स करने के साथ, उस वजह से हेपेटाइटिस सी हो सकता है। हेपेटाइटिस डी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे ब्लड्स और वाउंड्स के माध्यम से ये फैलती है, एंड हेपेटाइटिस बी के साथ साथ ये भी सिमिलर ही हो सकती है। हेपेटाइटिस ई की अगर बात करूँ तो ये पानी के माध्यम से फैलती है, मेजरली वाटर बॉर्न डिजीजेज है। यहाँ पर आपका फूड, वाटर या फिर जो गंदा ब्लड है उसके साथ कॉन्टैक्ट में आने की वजह से या उसके थ्रू ये स्प्रेड होती है। 2020 की अगर मैं बात करूँ ना, तो यहाँ पर आप नोटिस कर पाओगे 2020 में हार्वी जे अल्टर और चार्ल्स एम राइस और साथ साथ माइकल हॉटन, इनको यहाँ पर ना नोबेल प्राइज मेडिसिन मिला था, फिजियोलॉजी भी कह सकते हो, क्योंकि इन्होंने हेपेटाइटिस सी वायरस को डिटेक्ट किया था, डिस्कवर किया था इसको यहाँ पे।
अगर थोड़ा सा मैं और बात करूँ ना तो UPSC ने यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा हुआ है। आप नोटिस करोगे कि अभी तक हमारे पास ना हेपेटाइटिस सी की कोई भी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। बाकी ए, बी, डी और ई की वैक्सीन है हमारे पास, पर हेपेटाइटिस सी की कोई भी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। लगभग हर साल दुनिया भर में 400 मिलियन केसेस हमें हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी के देखने को मिल जाते हैं एंड 1.4 मिलियन की हर साल हमें डेथ भी देखने को मिलती है। 90% ऑफ हेपेटाइटिस सी के जो पेशेंट होते हैं वो हील हो जाते हैं, पर इसकी वैक्सीन ना होने की वजह से कई बार उनकी डेथ वगैरह भी देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे जो आपको हेपेटाइटिस बी के बारे में जानने चाहिए और इन जनरल हेपेटाइटिस के बारे में। दोस्तों प्रीलिम्स काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ रहा है एंड इसी वजह से हमारी टीम लेकर आई है Srijan all India prelims mock test. देखो आपकी बिल्कुल ये फ्री रजिस्ट्रेशन है इसकी, तो आप डेफिनेटली नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने इसका लिंक दिया हुआ है। इस पर्टिकुलर टेस्ट के अंदर ना आप आराम से टेस्ट दे सकते हो बिल्कुल फ्री मैनर के अंदर, plus at the same time आपकी प्रिपरेशन को असेस करने के अंदर ये बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इससे आपको पता लगेगा कि यार मैं कहाँ पे खड़ा हूँ, बाकियों के मुकाबले मुझे कितनी और मेहनत करनी है, क्योंकि जब तक आपको ये रियलिटी चेक नहीं ना मिलेगा कि आपको कितनी मेहनत और करनी बची हुई है, तब तक आप थोड़ा ना कई बार हम लेथार्जी फील करते हैं। तो इंश्योर करना कि जो चार टेस्ट हैं 31 मार्च, 14 अप्रैल, 5 मई, 2 जून, ये आपको online and as well as offline में भी आप एक्सेस कर सकते हो। हमारे चारों सेंटर्स हैं करोल बाग, मुखर्जी नगर, लखनऊ, पटना। यहाँ पर आप डेफिनेटली ऑफलाइन मैनर में दे सकते हो, पर ऑनलाइन भी साथ साथ अवेलेबल है ही है। और जीएस भी होगा यहाँ पे, सी सेट होगा, दोनों दोनों के दोनों आपने अच्छे से करने हैं, ठीक है ना। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक के थ्रू आप यहाँ पे इसमें रजिस्टर कर लीजिएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is hike in MG NREGA wages. पहले थोड़ा सा एमजी नरेगा देख लेते हैं, फिर आते हैं हाइक क्या हुआ है इसके अंदर। देखो एमजी नरेगा की आप बात करो तो 2005 के अंदर ये एक्ट हमें देखने को मिलेगा। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंतर्गत ये मेजर मिनिस्ट्री इसमें देखने को मिल जाती है। इसका काम ये था कि कम से कम 100 दिन का गारंटेड रोजगार मिले किसको, एवरी रूरल हाउस होल्ड को। देखो एवरी वर्ड जो मैं यहाँ पे यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ ना, आपके लिए वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। कैसा काम करने के लिए, अनस्किल्ड मैनुअल वर्क। मैं इसलिए हाईलाइट कर रहा हूँ क्योंकि अगर UPSC यहाँ पे स्किल्ड लिख देगा तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, रूरल की जगह अर्बन लिख देगा तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, ये नंबर बदल देगा तो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो इस तरह से नोटिस किया करोगे कहाँ कहाँ पे UPSC आपके लिए ट्रैप्स बिछा सकता है, ठीक है। तो और अगर नहीं मिलती तो फिर बेरोजगारी भत्ता, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप नोटिस करोगे ये है एमजी नरेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम बनी है पिछले 20 साल के अंदर, मतलब 18-19 साल के अंदर। एंड इवन इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कीम थी कि सरकार जो अक्सर चेंज होने के बाद अपनी नई नई स्कीम्स लेती हैं, उन्होंने भी यहाँ पर इस स्कीम के अंदर कोई खास छेड़खानी करी नहीं, क्योंकि वो जानते थे कि स्कीम की कितनी बड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देखने को मिलती है। अभी क्या हुआ है, अभी यूनियन गवर्नमेंट ने ना इसकी वेजेस को इंक्रीज किया है। सर कितना इंक्रीज किया है? देखो दरअसल में ये जो इंक्रीज होता है ना, ये स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। किसी स्टेट में इंक्रीज कम है, किसी स्टेट में इंक्रीज ज़्यादा है। एंड यही मेजर एक रीज़न बन गया है सरकार के क्रिटिसिज्म का आज के दिन के ऊपर। सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ ना उत्तर प्रदेश स्टेट की, तो उत्तर प्रदेश में जो इंक्रीज हुआ है ना वो मात्र सात रुपये हुआ है, only and only seven rupees. तो लोग कह रहे हैं कि आप क्या इंक्रीज दे रहे हो, ये सात रुपये सिर्फ सात रुपये में क्या हो जाएगा अगर एक दिन का इंक्रीज हो गया, ठीक है ना। हालांकि कुछ ऐसी भी जगहें हैं जैसे हरियाणा वगैरह में अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिला है, मतलब इंक्रीज नहीं, ओवरऑल वहाँ पे जो वेजेस हैं वो बहुत अच्छी खासी हैं। यूपी में इंडिया में लोएस्ट वेजेस देखने को मिलती है एमजी नरेगा की, हरियाणा में हाईएस्ट देखने को मिलती है। Anyways coming back to point, तो इस तरह से स्टेट स्पेसिफिक सैलरीज होती हैं आपके मनरेगा वर्कर्स की, जो कि आपको सेक्शन सिक्स ऑफ मनरेगा एक्ट के अंतर्गत देखने को मिल जाएंगी। अब आपके दिमाग में एक चीज़ और आएगी कि इसको हम लिंक कैसे करते हैं। हम जनरली ना जब भी आपकी, जैसे आप मान लो कोई एम्प्लॉय हो, तो आपकी वेजेस जो होती हैं वो बढ़ती हैं हर साल, ठीक है ना, आपको इंक्रीमेंट मिलता है, अप्रेजल होता है आप लोगों का भी। तो उस केस में कैसे होता है अप्रेजल? कहीं ना कहीं उसके पीछे इन्फ्लेशन को भी देखा जाता है कि आप महंगाई को बीट करने के अंदर सक्षम होंगे। तो यहाँ पर जो वेज रेट सेट किए जाते हैं ना या चेंजेस किए जाते हैं, these are made in reference to C P I A L, यानी कि consumer price index agriculture labourer, जो कि रूरल एरियाज के अंदर हमें इन्फ्लेशन मेजर करने के अंदर हेल्प करती है। और ध्यान रखिएगा जो लेबर ब्यूरो होता है वो इसको यहाँ पे पब्लिश करता है। Very very important point, UPSC ने ऑलरेडी ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, अभी दो तीन साल पहले ही पूछा था, ठीक है। तो एनएसओ नहीं करता, यहाँ पे ध्यान रखना, लेबर ब्यूरो के द्वारा सीपीआईएल को यहाँ पे पब्लिश किया जाता है। और पीस रेट मेथड के हिसाब से मनरेगा की वेजेस डिटरमिन करी जाती हैं। बेसिकली ये देखा जाता है कि मान लो कोई एम्प्लॉय है तो उसका इंडिविजुअल आउटपुट कितना आया, मान लो उसने कितने पेड़ काटे या इस तरह से कोई भी मतलब चीज़ होती है ना, तो उसको हम मेजर करने का एक तरीका होता है पीस रेट मेथड, ठीक है। तो पेमेंट बेसिस उस हिसाब से हो जाता है वर्कर के प्रोडक्टिविटी के हिसाब से, और ये rates state to state vary vary करते हैं, अलग अलग होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया हरियाणा में हाईएस्ट है इंडिया में, वेयर एज उत्तर प्रदेश में सबसे कम रेट मिलता है इन मनरेगा वेजेस। नेक्स्ट चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is preventive detention cannot be misused for law and order issue. देखो एक यहाँ पे केस गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर, Nevnath Bujji versus state of Telangana. यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई अगर सरकार ना लॉ एंड ऑर्डर को खुद टैकल नहीं कर सकती, इसका मतलब ये नहीं है कि लोगों को वो प्रिवेंटिव डिटेंशन में डाल दे। आप जानते हो ना कई बार क्या होता है प्रिवेंटिव डिटेंशन, प्रिवेंटिव का मतलब होता है कि अभी भैया गुनाह हुआ नहीं है पर हमें डर है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हो सकती है, कहीं लॉ एंड ऑर्डर का इशू आ सकता है, तो हम पहले ही किसी को हिरासत में ले लेते हैं। अभी भाई साहब ने कोई क्राइम किया नहीं है पर हमें लग रहा है कि कुछ हो जाएगा, उससे कहीं ना कहीं दंगे भड़क जाएंगे या फिर कुछ लॉ एंड ऑर्डर इशू हो जाएगा, इस वजह से हम कई बार प्रिवेंटिव डिटेंशन में लोगों को ले लेते हैं। पर यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भैया आप लोग खुद अपना काम कर नहीं रहे हो, लॉ एंड ऑर्डर आपसे मैनेज नहीं हो पा रहा, इस वजह से आप सबको ही प्रिवेंटिव डिटेंशन में लिए जा रहे हो, ये कहीं ना कहीं आपका एक एक्सक्यूज है, ये गलत चीज़ है, राइट। अगर हम बात करते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन की, तो आप नोटिस करोगे तो पर्सन को डिटेन किया जाता है बिना किसी ट्रायल के या बिना किसी कोर्ट की कन्विक्शन के, बेसिकली सिर्फ शक के बेसिस के ऊपर, सिर्फ ऑन द मेयर सस्पिशन कि भाई इससे कहीं ना कहीं पब्लिक ऑर्डर को खतरा हो सकता है। इंडिया में बहुत सारे लॉज आपको देखने को मिल जाएंगे इसके रिगार्डिंग। ध्यान रखने वाली बात यह है कि भैया पार्लियामेंट तो आपका लॉज बना ही सकता है प्रिवेंटिव डिटेंशन के लिए, साथ ही साथ आपकी जो स्टेट लेजिस्लेचर है वो भी बना सकती हैं। ऐसा कैसे? क्योंकि आप नोटिस करो national security, defence, foreign affairs ये तो पार्लियामेंट के पास में होते हैं, पर आपके जो security of state and public order इसके रिगार्डिंग तो दोनों बना सकते हैं ना लॉज। तो इस वजह से तो हमारी पार्लियामेंट ने भी कुछ लॉज बनाए थे, एनएसए हो गया, यूआपा हो गया, ठीक है। उसी तरह से जैसे फॉर एग्जांपल जम्मू कश्मीर के अंदर पब्लिक सेफ्टी एक्ट हुआ करता था, तो this is how state specific laws are also there. Important चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि दुनिया में ना कोई भी ऐसी डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है जिसने प्रिवेंटिव डिटेंशन को कॉन्स्टिट्यूशन का ही हिस्सा बना दिया। हमने तो बनाया है, आर्टिकल 22 आप उठा के देख लो, ठीक है ना। आर्टिकल 22 के अंतर्गत आपको अलग-अलग प्रोविजंस देखने को मिल जाएंगी जो बात करती हैं कि प्रिवेंटिव डिटेंशन ठीक है, और यहाँ पर 3 महीने के लिए किसी को पर्सन को डिटेन किया जाता है। अगर उसके लंबे समय के लिए करना है तो भैया एडवाइजरी बोर्ड को यहाँ पे कंफर्म करना पड़ेगा। कौन आता है एडवाइजरी बोर्ड के ऊपर? एक पर्सन जो होते हैं ना वो एलिजिबल होने चाहिए, क्वालिफाइड होने चाहिए to be a जज ऑफ द हाई कोर्ट। इससे लंबे टाइम के लिए भी इसको एक्सटेंड किया जा सकता है, पर उसके लिए भी हमारे पास अलग-अलग तरह की प्रोविजंस देखने को मिल जाती है। और ये कोई पहली ऐसी जजमेंट नहीं है, इसके पहले भी ना सुप्रीम कोर्ट ने द्वारा बहुत अलग-अलग जजमेंट्स दी हुई हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ए के Gopalan versus state of Madras 1950 की जो जजमेंट है उसके अंदर भी बात यही करी गई थी कि यहाँ पर आर्टिकल 22 के अंदर कंप्लीट सेफगार्ड्स दिए गए हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन के रिगार्डिंग, एंड उन्होंने ग्रीन फ्लैग दिया कि हाँ प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट ठीक है। उसी तरह से Khudiram Das versus state of West Bengal, यहाँ पर भी बात किया था कि ये सिर्फ एक प्रिवेंटिव मेजर है और इसको पनिशमेंट के फॉर्म के अंदर नहीं देखना चाहिए। Ankul Chandra Pradhan versus union of India case के अंतर्गत भी बात करी गई इसके रिगार्डिंग की। तो यानी कि ना सुप्रीम कोर्ट ने बार बार इसको कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया हुआ है। आप जानते होंगे बाकी प्रिवेंटिव और प्यूनिटिव के बीच का अंतर। प्रिवेंटिव के अंदर पहले ही हम हो जाता है, प्यूनिटिव के अंदर बाद में होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ प्रिवेंटिव की, तो पर्सन को इन्फॉर्म किया जाता है कि भैया उनको डिटेन क्यों किया गया है, पर अगर कभी ऐसा लगे कि पब्लिक इंटरेस्ट इससे कहीं ना कहीं हैम्पर हो रहा है तो वहां पर इंफॉर्मेशन नहीं भी दी जाती। प्यूनिटिव डिटेंशन के अंदर भी जब किसी बंदे को अरेस्ट किया जाता है तो बताया जाता है कि भाई आपको क्यों अरेस्ट किया गया है। साथ ही साथ प्रॉपर चांस मिलता है अपना केस को रखने का, एंड अकॉर्डिंगली सिटीजन्स और एलियंस दोनों के लिए यहाँ पे सेफगार्ड्स अवेलेबल हैं। प्यूनिटिव डिटेंशन की अगर बात करूँ ना तो एनिमी एलियंस के लिए आपको सेफगार्ड्स नहीं देखने को मिलते, but definitely legal practitioners and all those things are there in case of punitive detention. आगे बढ़ते हैं, निमू पदम दारचा रोड इन लद्दाख, इसके बारे में थोड़ा जानते हैं कि आखिर लोकेशन है क्या। पहली बात तो देखो, अगर इतना ही आपसे पूछ लेना कि निमू पदम दारचा रोड कहाँ पर है तो इसका आपका आइडिया होना चाहिए। यहाँ पर आप नोटिस करोगे ये हमारा ले रहा और यहाँ रहा आपका मनाली। अब मनाली और लेह इसको कनेक्ट किया जा रहा है इसके माध्यम से, ठीक है ना। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इसको यहाँ पे निमू पदम दारचा रोड के थ्रू इसको यहाँ पे कनेक्टिविटी यहाँ पे इंक्रीज कर दी गई है। तो लगभग 300 किलोमीटर की रोड है जो मनाली को लेह से कनेक्ट करेगी through Darcha and Nimmu on the Kargil Leh highway, ठीक है। तो निमू से यहाँ से रोड स्टार्ट होगी, ठीक है, जो कि लेह के बिल्कुल पास में ही है। ये एक आप नोटिस करोगे कि मनाली लेह हो गया, श्रीनगर लेह हो गया, उसके बाद ये तीसरी आपको एक्सिस देखने को मिल जाएगी जो लद्दाख को बाकी एरियाज के साथ कनेक्ट करती है। यहाँ पर आपको साथ साथ जास्कर रिवर भी देखने को मिल जाएगी पदुम के पास, एंड आपकी लुंगनक रिवर भी देखने को मिल जाएगी, एंड यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जगह शिंकुला पास भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं जो आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। यहाँ पर आप समझ सकते हो, आ, ये रहा आपका लेह, ठीक है, लेह के बाद यहाँ निमू, ये पदुम, यहाँ पर शिंकुला पास आ गया, ये दारचा आ गया, और ये रहा आपका मनाली। तो ये पूरा आपको एक आइडिया सा इसका होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं थोड़ा और इसके बारे में अगर जाते हैं तो ऑल वेदर कनेक्टिविटी इससे लद्दाख रीजन को हमारे मिल जाएगी। जास्कर रिवर की अगर मैं बात करूँ ना तो आप जानते होंगे कि इंदस रिवर की बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी देखने को मिल जाएगी। जास्कर रिवर दो मेजर ब्रांचेस से बनी है, एक आपकी डोडा और दूसरा आपका सरप रिवर। ये यहाँ पे अलग अलग जैसे पांसीला पास हो गया, वहाँ से इसका ओरिजिनेशन देखने को मिल जाएगा, और सरप रिवर का यहाँ पे आपके बारालाचा ला पास के पास में इसका ओरिजिनेशन देखने को मिल जाता है। अकॉर्डिंगली यहाँ पर जास्कर रिवर नॉर्थ की तरफ मूव करती हुई, नॉर्थ वेस्ट की तरफ मूव करती हुई इंडस रिवर को मिल जाती है near Nimmu of the Ladakh region. अगर मैं बात करूं शिंकुला टनल की, तो इसके रिगार्डिंग ना बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन काम स्टार्ट करने जा रहा है। साढ़े चार किलोमीटर की ये टनल होगी शिंकुला पास के अंतर्गत, जहां पर लद्दाख को ऑल वेदर कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। तो हमारे ट्रूप्स हो गया, हैवी वेपनरी हो गया, उनको मूव करना अपने आप में बहुत ज़्यादा आसान हो पाएगा। एंड चाइना और पाकिस्तान से जो भी हमारे थ्रेट्स वगैरह फेस करने को मिलते हैं, हम उनके लिए भी बेटर तरह से प्रिपेयर हो पाएंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं मोहिनीअट्टम की तरफ। देखो केरला गवर्नमेंट ने ना बेसिकली सॉरी केरला कला मंडलम जो कि एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है फॉर आर्ट एंड कल्चर, उन्होंने यहाँ पर ना जेंडर रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया है मोहिनीअट्टम के रिगार्डिंग। देखो ये मोहिनीअट्टम वर्ड आया कहाँ से? ये वर्ड आया मोहिनी से। मोहिनी क्या है? हमारे जो लॉर्ड विष्णु है उनका फीमेल अवतार इज नोन एज मोहिनी, ठीक है, वहीं से उसका यहाँ पे नाम आया है। अब मोहिनी वर्ड है तो कहीं ना कहीं कौन परफॉर्म करता होगा इसको? इसको फीमेल आर्टिस्ट ही परफॉर्म करते होंगे, पर मेल आर्टिस्ट के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस थी कि वो या वो नहीं सीख सकते, तो यहाँ पर ये सारी रिस्ट्रिक्शंस वगैरह हटा दी गई हैं, अब कोई भी जाके इसको सीख सकता है। अगर आप बात करो ना नाट्य शास्त्र की, तो उसके अंतर्गत भी इसका मेंशन आपको देखने को मिल जाएगा मोहिनीअट्टम का। तो केरला स्टेट के अंदर ये इवॉल्व हुआ है ये पर्टिकुलर डांस फॉर्म। इसकी अगर मैं बात करूँ ना हिस्ट्री, तो देवदासीज, देवदासीज वो होती थी जो कहीं ना कहीं टेम्पल के लिए पूरी अपनी ज़िंदगी डेडिकेट कर देती थी उन्हीं की वर्शिप और उन्हीं की सर्विस के अंदर। हालांकि बाद में थोड़ा ये एक्सप्लॉइटेटिव भी होने लग गया, पर वहीं से इसका हमें स्टार्टिंग देखने को मिल जाती है देवदासिस के थ्रू ही। चेरा किंग्स आपको नाइन्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी वहाँ पर टेम्पल्स के अंदर ये परफॉर्म किया जाता था। इसके अलावा अगर आप बात करें कुछ साउथ इंडियन टेक्स्ट की तो उसके अंदर इनका मेंशन भी है, जैसे घोष यात्रा जो कि पोइट कुंजन नाम्बियार के द्वारा लिखी गई, उसके अंदर इसका मेंशन आपको देखने को मिल जाएगा। व्यवहार माला हो गया, ठीक है ना, उसके जो कि 1709 के अंदर लिखा गया बाय मजमंगलम नारायण नमपुत्री जी, इनके द्वारा भी वहाँ पे मोहिनीअट्टम का मेंशन किया गया। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें जो रिसेंट टाइम्स की बात करें तो नाइनटीन सेंचुरी के अंदर जो आपके त्रावणकोर किंगडम के राजा थे स्वाति तिरुनुल राम वर्मा, उन वो एक बहुत मेजर पैट्रॉन रहे इस पर्टिकुलर डांस फॉर्म के। अगर थोड़े और फीचर्स की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया एक सोलो डांस है जो कि मेजरली फीमेल आर्टिस्ट के द्वारा ही परफॉर्म किया जाता है। देखो डांस के अंदर भी ना एक होता है लस्य, एक होता है तांडव। तांडव थोड़ा जो होता है वो मेल फॉर्म होता है, यहाँ पे बहुत हैवी एनर्जी होती है। लस्य के अंदर थोड़े एलिगेंस, थोड़ी ग्रेस ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर ना लस्य फॉर्म ऑफ लस्य स्टाइल को परफॉर्म किया जाता है, जहाँ पर आपका एलिगेंस और जेंटलनेस देखने को मिल जाती है। इसके साथ ही साथ आप नोटिस करो प्ले एक तरह के होता है, डांस हो गया, सिंगिंग हो गया, इसके साथ साथ कर्नाटिक म्यूजिक को भी इसके अंतर्गत यूज किया जाता है। जो सॉन्ग यहाँ पे यूज होता है ना वो मणि प्रबल होता है, बेसिकली संस्कृत एंड मलयालम का एक कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी जैसे मैं आपको बता रहा था यहाँ पर आपके लस्य स्टाइल को फॉलो किया गया है, तो बहुत ही जेंटलनेस और बहुत ही ग्रेसनेस देखने को मिलती है, कोई एब्रप्ट जर्क्स वगैरह आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलते। बैलेंस का भी बहुत इंपॉर्टेंट गेम यहाँ पे बन जाता है। साथ ही साथ हैंड जेस्टर्स हो गया एंड आपके फेशियल एक्सप्रेशन जिनको हम मुख्य अभिनय बोलते हैं उनका भी यूज होता है। और ये 24 हैंड नोशंस जो है ना उनको हस्त लक्षण दीपिका जो इसकी बुक है वहां से यहाँ पे यूटिलाइज किया गया है। कथकली के अंदर भी यही लिटरेचर फॉलो होती है। बाकी ट्रेडिशनल साड़ी हो गया, ठीक है, वाइट या आइवरी क्रीम की, उसको यहाँ पे पहना जाता है। बहुत सारे अलग अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इसमें देखने को मिल जाएंगे, मृदंगम हो गया, इराका, फ्लूट, वीणा, सिम्बल्स, ये सारे आपको देखने को मिल जाते हैं। UPSC ने इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा कि इसका आंसर भी मुझे आप मुझे कमेंट्स में बताओगे कि आपके हिसाब से इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो दोस्तों आज के discussion के बेस के ऊपर एक तो मैंने पहला होमवर्क आपको दिया था कोर सेक्टर वाला, और दूसरा आपका पीवाईक्यू होमवर्क ये रहेगा with regards to dance forms. True false की बात करें तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं आपके सामने जिनका ट्रू और फॉल्स के माध्यम से आप मुझे नीचे कमेंट्स में आंसर बता सकते हो। कल मैंने आपको जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। अगर हम बात करते हैं नेशनल पार्टी स्टेटस की, तो बिल्कुल अगर किसी पार्टी ने दो percent of the total seats कम से कम जीती हैं और ये आपके जीते हैं कम से कम तीन स्टेट से, तो उस केस में उसको नेशनल पार्टी का स्टेटस मिल सकता है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की बात करूं तो ministry of social justice and power नहीं बल्कि ministry of petroleum and natural gas ये देखने को मिलती है, तो सेकंड आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। आईओएम की बात करें तो बिल्कुल 1951 के अंदर स्टैब्लिश हुआ था under UN system, that is indeed the correct answer. कल जो होमवर्क दिया था उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं। रॉलेट सत्याग्रह कह रहा है कि सेडिशन कमेटी के बेसिस के ऊपर, उनके रिकमेंडेशंस के ऊपर हुआ? आंसर इज यस। दरअसल में ना जो सेडिशन कमेटी थी उसको चेयर करते थे सर सिडनी रोलेट, ठीक है, तो उन्हीं के नाम के ऊपर इसका नाम बन गया रॉलेट एक्ट एंड रॉलेट सत्याग्रह, बाद में उसी के रिगार्डिंग स्टार्ट हुआ। दूसरा कह रहा है कि रॉलेट सत्याग्रह के अंदर गांधी जी ने होम रूल लीग को यूटिलाइज किया। Answer is yes. Gandhi ji ने ना आपका होम रूल लीग हो गया, सत्याग्रह सभा हो गया एंड साथ ही साथ कुछ पैन इस्लामिस्ट ग्रुप्स भी थे उनको भी यहाँ पे यूज किया। तीसरे स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ कह रहा है कि साइमन कमीशन के साथ रॉलेट सत्याग्रह के डेमोन्स्ट्रेशन आपके कोइंसाइड किए। आंसर इज नो। देखो अगर आप बात करें रॉलेट सत्याग्रह तो ये आपका 1919 में देखने को मिल जाएगा। साइमन कमीशन तो भैया 1928 में अंदर आया था, तो कैसे कोइंसाइड कर सकते हैं? तो तीसरा आपका गलत है, पहले दो करेक्ट है, तो option B 1 and 2 only is the right answer. इसके साथ ही मैंने आपको इकोनॉमिक कॉस्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा था। देखो इकोनॉमिक कॉस्ट एफसीआई को क्या होगी? एक तो भैया एमएसपी होगा, जो उसने एमएसपी दिया या फिर कुछ भी बोनस वगैरह हो गया। इसके अलावा आप खुद बताओ कि what is that thing which FCI has to incur. इसके अंदर इनकर करना पड़ता है उनको प्रोक्योरमेंट इंसिडेंटल। प्रोक्योरमेंट इंसिडेंटल क्या होता है? बेसिकली वो खर्चे जो प्रोक्योरमेंट के टाइम पे होते हैं, राइट। प्रोक्योरमेंट जब हो रही है चीज़ों की तो कुछ ना कुछ खर्चे तो होंगे डेफिनेटली। उसके अलावा आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट होती है, ठीक है, तो वो भी आपकी इकोनॉमिक कॉस्ट के अंतर्गत ही आ जाती है। तो इसका सही आंसर बनता है option number C is the correct answer. ठीक है दोस्तों, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल pw onlyias official पर जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, अपनी प्रेपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.